शुरू कर देते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट जिला है बेटा, चरखी दादरी से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि haryana का ये कौन सा जिला बना है, बाईसवां जिला बना है। और कोई भी काम करो तो हम सबसे पहले किसका नाम लेकर शुरू करेंगे, जय माँ सरस्वती जी का नाम लेकर शुरू करेंगे। और वही गालिब की शायरी के साथ है, वो कहते हैं ना, क्यों गम करता है दुख होने से, क्यों गम करता है दुख होने से, जब जीवन की शुरुआत ही हुई है रोने से। तो आज एक बहुत प्यारा सेशन हम शुरू करेंगे जय माँ सरस्वती का नाम लेकर। तो आज हम क्या पढ़ेंगे बेटा, चरखी दादरी पढ़ेंगे। और दादरी से क्वेश्चन पक्का आता है। ये रोहतक के साथ haryana का ऐसा जिला है जो किसी भी राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता। और हिलना पत्थर चरखी दादरी के एक ही गांव में पाया जाता है, कल्याणा गांव में पाया जाता है। रितु जय माँ सरस्वती, नीतू जय माँ सरस्वती। क्लास बहुत दिन क्या कह रहे हैं बेटा, दो, दो दिन क्लास है नहीं हो पाई, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। पहले अब देखो चरखी दादरी बेटा, ये चरखी दादरी रहेगा, इधर ये भिवानी से सीमा साझा करता है, इधर इसकी सीमा झज्जर से है, इधर इसकी सीमा रोहतक से है, और इधर इसकी सीमा किससे लगती है आपकी, इसकी सीमा ये आपके महेंद्रगढ़ से भी इसकी सीमा लगती है। किससे इसकी सीमा लगेगी, महेंद्रगढ़ से इसकी सीमा लगेगी। लेकिन ये है ना किसी भी केंद्र, किसी भी, किसी भी राज्य के साथ, किसी भी राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के साथ ये सीमा साझा नहीं करता। अब कोई भी काम करो ना तो सबसे पहले बेटा आपको ना चरखी दादरी का इतिहास, जय माँ सरस्वती का नाम तो लेकर करना ही करना है, इतिहास पढ़ना है कि यहाँ पर ना दादरी में बेटा क्या एक आप पढ़ोगे, जो दादरी का नामकरण है ना इसके बारे में पढ़ेंगे, इसका नामकरण कैसे हुआ। तो दादरी में कहते हैं एक झील होती थी, एक झील होती थी, और उस झील में क्या ज़्यादा होते थे, फ्रॉग या मेंढक ज़्यादा होते थे। उस झील में मेंढक क्या थे बेटा, ज़्यादा थे। और मेंढक को ना संस्कृत भाषा में क्या कहा जाता है, तो मेंढक को संस्कृत भाषा में दादुर कहा जाता है। और दादुर से क्या बना था, ये दादरी बना था। और इसके पास एक गांव पड़ता था चरखी, तो फिर इन दोनों को एक करके चरखी दादरी बना दिया गया। और कुछ इतिहासकार कहते हैं बेटा पृथ्वीराज, पृथ्वीराज चौहान के, पृथ्वीराज चौहान का या पृथ्वीराज तृतीय के बेटे विल्लव, विल्लव, विल्लव राज ने इसको क्या बसाया था, चरखी दादरी को बसाया था, ऐसी भी मान्यता है। और कोई मान्यता कहती है कि चौदहवीं शताब्दी में एक राजपूत राजा था, चौदहवीं शताब्दी में विलन राज, विलन राज, उसने चरखी दादरी को बसाया था। कहते हैं वह यहाँ पर जब आया ना तो यहाँ पर देखा एक ही न घाट पर ना एक शेर, एक बकरी, एक गाय पानी पी रहे थे। तो उसने उस महात्मा से पूछा, महात्मा की झोंपड़ी थी, बाबा ऐसा कैसे है? बोला यहाँ पर है ना तू रहेगा ना तो यहाँ पर है ना तेरा राज्य समृद्धि करेगा। तो कहते हैं उसने बसाया था, ऐसी मान्यता है। मेन तो ज़्यादातर आपसे क्वेश्चन आएगा ना बेटा, वो दादरी से ही आएगा, दादुर से ही इसका क्वेश्चन आएगा। अब है ना इसका सबसे पहले है ना गठन में बच्चे हैं ना डाउट होते हैं, क्योंकि चार तारीख दे जाती है, एक तो 18 सितंबर 2016 ये तारीख दी जाती है, एक 18 अक्टूबर 2016, एक 16 ग्यारह 2016 और एक दिसंबर 2016। आज के बाद बेटा इन चार तारीख में आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चरखी दादरी बनने का ना मैं घोषणा कब हुई थी? तो घोषणा हुई थी 16 सितंबर दो हज़ार अठारह सितंबर 2016 को। किसने की थी? सीएम मनोहर लाल खट्टर ने। एक रैली होती थी haryana विकास रैली, रैली का नाम क्या था? haryana विकास रैली में क्या की थी? घोषणा की थी कि haryana का बाईसवां जिला चरखी दादरी बनेगा। अब घोषणा से तो कुछ होने वाला नहीं था ना, तो घोषणा से कुछ होने वाला नहीं था ना, तो ठीक एक महीने बाद कहते हैं कि इसके लिए ना एक कमेटी बनी, और उस कमेटी किसकी अध्यक्षता में बनी थी? ओम प्रकाश धनखड़। ओम प्रकाश धनखड़ की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट 16/11/2016 को ना कैबिनेट को दे दी और कैबिनेट ने इसको क्या दे दी? मंजूरी दे दी 16/11/2016 को। तो चरखी दादरी haryana का बाईसवां जिला बना और ये है ना वैसे बना 4 दिसंबर 2016 को, लेकिन एक बार आया चरखी दादरी कब बना, तो ऑप्शन में ना केवल दिसंबर 2016 था, तो हमें दिसंबर 2016 के साथ चरखी दादरी को मानना पड़ा। 18 सितंबर 2016 को घोषणा हुई, 18 अक्टूबर 2016 को क्या बनी थी बेटा? एक कमेटी बनी थी, ओम प्रकाश धनखड़ इसके अध्यक्ष थे। 16/11/2016 को कैबिनेट ने मंजूरी दी और चरखी दादरी कब बना था? haryana का बाईसवां जिला बना 4 दिसंबर 2016 को, ना आई तो दिसंबर 2016 को बना था। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन नहीं तो बेटा सही चल रही है वीडियो तो ठीक है। अब बात आती है कोई भी सबसे इंपॉर्टेंट है चरखी दादरी से, ये इतिहास से भी क्वेश्चन आता है और ये किस से अलग होकर बना? चरखी दादरी है ना, ये किस से होकर अलग बना? भिवानी से अलग होकर बना। इससे पहले भिवानी का क्षेत्रफल सैंतालीस सौ अठहत्तर।
वर्ग किलोमीटर होता था, जो क्या होता था haryana में सबसे ज्यादा होता था। तो चरखी दादरी है ना, इसको भिवानी का कितना दिया गया? तो चरखी दादरी को भिवानी का तेरह सौ सत्तर पॉइंट एक एक, तेरह सौ सत्तर याद कर लेना, वर्ग किलोमीटर चरखी दादरी का क्या रहेगा? क्षेत्रफल रहेगा। क्षेत्रफल से भी बेटा क्वेश्चन है आ सकता है। तो ये तेरह सौ सत्तर पॉइंट एक एक वर्ग किलोमीटर रहेगा। और इसमें ना haryana में सबसे कम विधानसभा की सीटें चरखी दादरी में है। haryana में ये भी क्वेश्चन आ सकता है, सबसे कम विधानसभा की सीट रहेगी, विधानसभा की क्या रहेगी? सीट रहेगी। एक तो रहेगी प्यारे बच्चों आप पढ़ोगे पंचकुला में, पंचकुला के बाद कौन, पंचकुला में तो कौन सी रहेगी आपकी? कालका और पंचकुला रहेगी। एक है ना आपका चरखी दादरी में रहेगी। चरखी दादरी में कौन कौन सी रहेगी आपकी? चरखी दादरी और बाढ़ड़ा, बाढ़ड़ा ये है ना haryana में क्या रहेगी? सबसे कम दो सीटें रहेगी। और ये है ना एक रोहतक के साथ, रोहतक और चरखी दादरी, रोहतक और चरखी दादरी ऐसे जिले हैं जो किसी अन्य के साथ, किसी अन्य राज्य व किसी अन्य राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के साथ, अन्य राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के साथ क्या नहीं करते? साथ सीमा साझा नहीं करते। क्या नहीं करते? सीमा साझा नहीं करते। कौन नहीं करते? रोहतक और चरखी दादरी haryana के ऐसे जिले हैं जो किसी अन्य के साथ क्या नहीं करते? सीमा साझा नहीं करते। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। ये है ना मंडल भी पूछा जा सकता है, कौन से मंडल में आएगा चरखी दादरी? तो ये रोहतक मंडल में आता है। किस मंडल में आएगा? रोहतक मंडल में आएगा। रोहतक मंडल में गुरुजी कौन कौन सा आता है? रोहतक आता है, सबसे ज्यादा जिले इसे मंडल में है। भिवानी आता है, सोनीपत आता है, झज्जर आता है और चरखी दादरी आता है। ठीक है, इस मंडल में haryana के क्या आते हैं? सबसे ज्यादा जिले आते हैं। वो पूछे जा सकते हैं किस मंडल में haryana के सबसे ज्यादा जिले आते हैं? रोहतक मंडल में सबसे ज्यादा जिले आते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगर मैं इसकी भौगोलिक स्थिति की मैं बात करूँ ना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है भौगोलिक, भौगोलिक, भौगोलिक स्थिति की मैं बात करूँ ना, तो यहाँ से प्यारे बच्चों आप पहले ही स्टार्टिंग में देख सकते हो, इसकी सीमा किसी राज्य से तो लगती नहीं है। चरखी दादरी है, इसकी सीमा भिवानी से, इधर रोहतक से, झज्जर से और महेंद्रगढ़ से। भिवानी, रोहतक, झज्जर और महेंद्रगढ़ से इसकी क्या लगती है? भिवानी, रोहतक, झज्जर और महेंद्रगढ़ से इसकी सीमा लगती है। भिवानी, रोहतक, झज्जर और महेंद्रगढ़ से। भिवानी से तो अलग होकर बना, भिवानी रोहतक मंडल में आता है। रोहतक में झज्जर, ठीक है। और महेंद्रगढ़ से इसकी क्या लगती है? सीमा लगती है। और ये कहते हैं जब चरखी दादरी बनाना, चरखी दादरी बनाना, ये भिवानी से अलग होकर बना, लेकिन इसमें ना कहते हैं महेंद्रगढ़ के भी कितने गांव शामिल किए गए थे? बाईस गांव शामिल किए गए थे। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। चरखी दादरी जरूर महेंद्रगढ़ से अलग होकर बना, लेकिन ये महेंद्रगढ़ से जब अलग होकर बना ना, तो इसमें म, म, ये चरखी दादरी जरूर भिवानी से अलग होकर बना बेटा, भिवानी से तो अलग होकर बना, लेकिन इसमें ना महेंद्रगढ़ के भी कितने गांव आते हैं? बाईस। तो अगर भिवानी ऑप्शन में ना मिले, 99% भिवानी मिलेगा। अगर भिवानी ऑप्शन में ना मिले ना, तो ये किस से अलग होकर बना? महेंद्रगढ़ से अलग होकर बना। जिसे प्यारे बच्चों haryana का ग्यारहवां नगर निगम है मानेसर, कब बना गुरुजी? तेईस दिसंबर दो हज़ार बीस को मानेसर haryana का ग्यारहवां नगर निगम बना, गुरुग्राम में है मानेसर। तो इसमें ना कितने गांव शामिल किए गए थे? उनतीस गांव शामिल किए गए। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है बेटा, ये चरखी दादरी में ना महेंद्रगढ़ के कितने गांव शामिल किए गए थे? बाईस गांव शामिल किए गए थे। ये भी आगामी एग्जाम के हिसाब से ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। क्योंकि जो भी मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना, किसी ना किसी एग्जाम में आपसे आए हुए मिलेंगे, ठीक है। एक बार आया था सत्रह सौ सत्तावन में कल्याणा विद्रोह हुआ था, उससे पहले ना इसकी थोड़ा सा भौगोलिक स्थिति की अगर मैं बात करूँ ना, तो यहाँ पर अरावली की पहाड़ियाँ, भौतिक क्षेत्र और यहाँ पर मैदान भी पाए जाते हैं। यहाँ पर ना अरावली की पहाड़ियों वाला भी एरिया पाया जाता है, ठीक है। अरावली की पहाड़ियाँ महेंद्रगढ़ में, क्योंकि अरावली है तो यहाँ पर महेंद्रगढ़ राजस्थान से सीमा बनाते हैं, तो यहाँ पर मरुस्थलीय एरिया भी पाया जाता है और कुछ एरिया में ना यहाँ पर दोमट मिट्टी भी पाई जाती है, यानी मैदान भी पाया जाता है। तो चरखी दादरी है ना, यहाँ पर अरावली की पहाड़ियाँ भी है, मरुस्थल भी है और मैदान भी पाया जाता है, और मैदान में दोमट मिट्टी पाई जाती है। मैदान में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? दोमट मिट्टी मैदान में पाई जाती है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कौन सी फसल ज़्यादा होती है? सरसों, गेहूं और बाजरा ज़्यादा होता है। वैसे सरसों हम महेंद्रगढ़ पढ़ते हैं, अभी भिवानी में है। गेहूं सिरसा में ज़्यादा होता है, बाजरा हम भिवानी पढ़ते हैं, ठीक है। तो गेहूं, सरसों, गेहूं, बाजरा यहाँ पर ज़्यादा होता है। यहाँ पर अगर कोई नहर पूछे ना कौन सी सिंचाई करती है, जैसे पश्चिमी यमुना नहर हो गया, यमुना नहर हो गया, ठीक है। एक जुई नहर, ये वैसे तो भिवानी की पूछी जाती है, तो भिवानी से अलग होकर ये बना है तो इसी में आ जाएगी जुई नहर भी कहाँ। वैसे प्रॉपर आज तक जितनी बार भी क्वेश्चन आया है, जुई नहर भिवानी में सिंचाई करती है, भिवानी के साथ साथ ये दादरी में भी सिंचाई करने का काम करती है। ये क्वेश्चन आपसे पक्का पूछा जा सकता है। एक बार आया कल्याणा विद्रोह सत्रह सौ ईस्वी में हुआ। सतभानी एक जमींदारनी थी, कल्याणा विद्रोह सत्रह सौ सत्तावन में कौन सा विद्रोह हुआ? कल्याणा विद्रोह हुआ। कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में कल्याणा विद्रोह हुआ। और इसमें कहते हैं एक जमींदारनी थी जो विधवा जमींदारनी थी, विधवा जमींदारनी, मैं दाद देता हूँ विधवा जमींदारनी, जिसका नाम होता था माता सतभानी। क्या नाम होता था? माता सतभानी ने एक मुगल बादशाह के खिलाफ किया था। और कहते हैं मुगल बादशाह ने ना अपने बेटे को भेजा था, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। उस मुगल बादशाह ने अपने आलमगीर सेकंड ने अपने बेटे अली गौहर को भेजा था। अली गौहर, ये आलमगीर सेकंड का क्या होता था? ये आलमगीर सेकंड का बेटा होता था, आलमगीर सेकंड का बेटा होता था अली गौहर। तो अली गौहर और माता सतभानी के बीच में एक युद्ध होता है और इस युद्ध में ना अली गौहर की क्या होती है? जीत होती है, माता सतभानी हार जाती है। तो कल्याणा विद्रोह सत्रह सौ सत्तावन याद रख लेना। एक पूछा जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ना यहाँ का नेतृत्व किसने किया? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में चरखी दादरी का नेतृत्व किसने किया? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में यहाँ का नेतृत्व करने वाला कोई और नहीं था बेटा, यहाँ का नेतृत्व करने वाला कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बहादुर जंग था। हालांकि आप कहोगे गुरुजी बहादुर जंग का तो आपने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बहादुरगढ़ का नेतृत्व बताया, तो बहादुरगढ़ में भी बहादुर जंग ने किया था, लेकिन चरखी दादरी में भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किसने किया था? तो चरखी दादरी में भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किसने किया था बेटा? तो चरखी दादरी में भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नेतृत्व किया था बहादुरगढ़ के साथ बहादुर जंग ने बहादुरगढ़ में भी किया था और चरखी दादरी में भी किया था। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद है ना, क्योंकि ये रियासतें होती थी जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, जींद, नाभा और पटियाला। ये बहुत बार आ गया haryana की किन रियासतों ने, वैसे तो पंजाब की थी, जींद रियासत ने अंग्रेजों का साथ दिया, तो चरखी दादरी को ना अठारह सौ अट्ठावन में ना किस में मिला दिया जाता है? अठारह सौ अट्ठावन में चरखी दादरी को गिफ्ट स्वरूप जींद में मिला दिया जाता है। तो इसीलिए पूछा जाता है अठारह सौ चौंसठ में एक दादरी विद्रोह हुआ था, कौन सा विद्रोह हुआ था? ये आगामी एग्जाम में भी आ सकता है। अठारह सौ चौंसठ में दादरी विद्रोह हुआ था। दादरी वालों ने कह दिया हम गद्दार रियासत के साथ नहीं रह सकते, और ये जो गद्दार रियासत है ना इसने अंग्रेजों का साथ दिया, हम इनके साथ नहीं रह सकते। हाँ नीतू बेटा, जींद नाभा और पटियाला रियासतों ने किसका साथ दिया था? तो जींद नाभा और पटियाला रियासतों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसका साथ दिया था? अंग्रेजों का साथ दिया था। फिर इसको ना अलग से बनाना पड़ा था। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, एक बार पूछा गया था।
यहाँ पर ना 1938-39 में ना, 1938-39 में ना यहाँ पर एक फैक्ट्री लगी जिसे हम डालमिया सीमेंट फैक्ट्री बोलते हैं। डालमिया, डालमिया सीमेंट फैक्ट्री बोलते हैं, डालमिया सीमेंट फैक्ट्री बोलते हैं। और कहते हैं इसका संस्थापक किसे माना जाता है? रामकृष्ण डालमिया को कहा जाता है। रामकृष्ण डालमिया को इसका संस्थापक माना जाता है। इस ये फैक्ट्री ने ना मतलब यहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा क्या दिया था, रोजगार दिया था। और इसीलिए कहा जाता है चरखी दादरी का नाम है ना डालमिया दादरी भी कर दिया गया था, कुछ टाइम के लिए डालमिया दादरी कर दिया गया था। लेकिन 1958 में एक बताए जाते हैं, एक यहाँ से सांसद होते थे 1958 में राम किशन मुकुंद। कौन होते थे? 1958 में यहाँ से सांसद होते थे राम कृष्ण मुकुंद, राम कृष्ण मुकुंद। उन्होंने कहा किसी व्यक्ति के नाम से जिले का नाम नहीं रखा जाएगा। तो उस टाइम एक रेल मंत्री होते थे शाह नवाज, शाह नवाज खान। तो शाह नवाज खान ने ना इसका नाम बदल कर क्या कर दिया, दोबारा चरखी दादरी कर दिया गया। क्या कर दिया गया? चरखी दादरी कर दिया गया। तो बीच में चरखी दादरी को हम किस नाम से जानते थे बेटा? डालमिया दादरी के नाम से इसको जानते थे। और वर्तमान में ना इसका नाम दोबारा क्या कर दिया, हाँ हाँ अठारह सौ अड़तीस उनतालीस नहीं है बेटा, उन्नीस सौ अड़तीस उनतालीस कर लेना। और 1981 में, कब बेटा? 1981 में इसका सीसीआई ने, सीसीआई की फुल फॉर्म आई थी बेटा cement, cement corporation, cement core, cement corporation of India, cement corporation of India. इसने सीसीआई ने इसका क्या कर लिया, अधिग्रहण कर लिया। भारत सरकार की सीसीआई ने इसका क्या कर लिया, इस सीमेंट फैक्ट्री का क्या कर लिया, अधिग्रहण कर लिया। कब कर लिया? 1981 में। और प्यारे बच्चों 1996 में एक बार बंसीलाल सरकार आई। बंसीलाल क्या थे? haryana के सीएम थे। उन्होंने कहा ये जो फैक्ट्री है ना, इसका सरकार ने अधिग्रहण किया है ना, ये क्या चल रही है घाटे में, तो इसको क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया। तो ये कहानी है बेटा, यहाँ से क्वेश्चन, हाँ नहीं तो समझ सकता हूँ बेटा गलती से हो गया, आप बहुत इंटेलिजेंट है बच्चे हो, आपका सिलेक्शन भी जल्दी हो, यही ऐसी कामना रहेगी। तो प्यारे बच्चे उन्नीस सौ अड़तीस उनतालीस में डालमिया सीमेंट फैक्ट्री जो रामकिशन डालमिया ने लगाई थी, बेरोजगारों को बहुत ज़्यादा रोजगार मिला, तो इसका नाम बदलकर डालमिया दादरी कर दिया गया। और उन्नीस सौ अट्ठावन में रामकिशन मुकुंद जो है ना एक सांसद होते थे, उन्हों के कहने पर शाहनवाज हुसैन ने इसका नाम चरखी दादरी कर दिया गया। उन्नीस सौ इक्यावन में इक्यासी में CCI cement corporation of India ने इसका अधिग्रहण कर लिया। और उन्नीस सौ छियानवे में इस फैक्ट्री को ना चौधरी बंसीलाल ने क्या कर दिया था, बंसीलाल सरकार के टाइम में घाटे में दिखाकर क्या कर दिया था, बंद कर दिया था। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसको क्या कर दिया गया था? बंद कर दिया गया था। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। एक बार यहाँ से क्वेश्चन और भी पूछा गया था। मैं तो कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन आए ना तो आपको दोबारा वहां से आने के चांस है। श्याम सर सरोवर कहाँ पर रहेगा? श्याम सर सरोवर भी चरखी दादरी में रहेगा। श्याम सर सरोवर, श्याम सर सरोवर, सरोवर ना आए तो श्याम सर तालाब कहाँ पर रहेगा? श्याम सर सरोवर ना आए तो श्याम सर तालाब कहाँ पर रहेगा? तो ये चरखी दादरी में रहेगा। श्याम सर सरोवर या श्याम सर तालाब कहाँ पर रहेगा बेटा? चरखी दादरी में रहेगा। कहते हैं पांडवों ने ना, पांडवों ने क्या किया था यहाँ पर ना, महाभारत के युद्ध के दौरान यहाँ पर क्या लगाया था? शिविर लगाया था। तो श्याम सर तालाब है ना, ये भी इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। ओके ओके रितु बेटा, ठीक है, करवा देंगे, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, पांडवों ने यहाँ पर क्या लगाया था? श्याम सर सरोवर में शिविर लगाया था। यहाँ पर पश्चिमी यमुना नहर सिंचाई करती है, तो यमुना नदी से क्वेश्चन पक्का आएगा। यमुना नदी को हम यमराज, यमराज जी की, जी की बहन के रूप में देखते हैं। और शनि जी महाराज, शनि जी महाराज की, शनि जी महाराज की बहन कहते हैं। और इसे सूर्यपुत्री, सूर्य पुत्री और छाया माँ की बेटी कहेंगे, छाया माँ, माँ की बेटी के रूप में इसे देखा जाता है। पश्चिमी यमुना नहर के साथ जुई नहर यहाँ पर सिंचाई करती है। और एक बार पूछा गया था यहाँ पर गुरुद्वारा, ये जो आपका गुरु नानक सिंह सभा भी रहेगी, गुरु नानक जहाँ पर सांस्कृतिक आयोजन होते हैं, गुरु नानक सिंह सभा भी कहाँ पर रहेगी? चरखी दादरी में रहेगी गुरु नानक सिंह सभा। एक बार पूछा गया था डेरेगो रेस्टोरेंट कहाँ पर रहेगा? डेरेगो, डेरेगो रेस्टोरेंट भी कहाँ पर रहेगा? यहीं पर रहेगा। एक बार रानीला जैन मंदिर आया था बेटा, बहुत बार पूछा जाता है रानीला जैन मंदिर कहाँ पर रहेगा? तो रानीला जैन मंदिर कहाँ पर रहेगा? चरखी दादरी में रानीला जैन मंदिर रहेगा। और ये जैन धर्म है ना, यहाँ से क्वेश्चन हथनीकुंड बैराज है ना, ये प्यारे बच्चों आप उन्नीस सौ छियानवे में निर्माण शुरू हुआ था, उन्नीस सौ निन्यानवे में इस बैराज का निर्माण पूरा हुआ था। इसने ताजेवाला बैराज का स्थान लिया था बेटा, जो अठारह सौ तिहत्तर में बना था। नहीं तो बेटा जैन धर्म है ना, इसके संस्थापक पूछे जाते हैं कौन होते थे? ऋषभ देव है ना, वो जैन धर्म के संस्थापक होते थे। और जैन धर्म में जो होते हैं ना गुरु, उनको तीर्थंकर कहा जाता है। तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी थे। और जैन धर्म के आपसे वास्तविक संस्थापक पूछे ना तो भी कौन होते थे? महावीर स्वामी होते थे। हमें जैन मूर्तियां कहाँ से मिली थी बेटा?
इसीलिए बच्चे कंफ्यूज होते हैं, बच्चे हांसी करेंगे। जैन मूर्तियां तो हांसी से मिली थी, लेकिन रानीला जैन मंदिर हांसी में नहीं है। रानीला जैन मंदिर कहाँ पर रहेगा? <clears throat> दादरी में रहेगा। ये पूछा गया था, आगामी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। एक है ना, पूछा जाता है पीर मुबारक की दरगाह कहाँ पर रहेगी? हाँ, पीर मुबारक की दरगाह कहाँ पर रहेगी? पीर मुबारक की दरगाह, पीर मुबारक की दरगाह कहाँ पर रहेगी? तो पीर मुबारक की दरगाह है ना, ये भी कहाँ पर रहेगी? चरखी दादरी में रहेगी। पीर मुबारक की दरगाह भी चरखी दादरी में रहेगी। याद ना रहे ना, haryana का जब बाईसवां जिला चरखी दादरी बनाना तो लोगों ने चरखी दादरी को क्या दी? मुबारकबाद दी। ऐसे याद कर सकते हो, चरखी दादरी haryana का जब बाईसवां जिला बनाना तो सभी ने चरखी दादरी को क्या दी थी? मुबारकबाद दी थी। ये कहते हैं शकरगंज के शिष्य होते थे एक कोई बहुत बहुत बड़े कवि, जैसे आप पढ़ते हो बेटा, शकरगंज के ये शिष्य होते थे। ये महाराज शकरगंज के शिष्य होते थे। किसके शिष्य होते थे? पीर मुबारक महाराज सकर शकरगंज के क्या होते थे? ये शिष्य होते थे पीर मुबारक। और ये दरगाह 400 से ज़्यादा वर्ष पुरानी बताई जाती है। तो पीर मुबारक की दरगाह, क्योंकि ये क्वेश्चन आता है बेटा, पीर जमाल वाला, पीर जमाल की दरगाह कहाँ पर है? ये पीर जमाल की दरगाह एचएसएससी ने पूछी थी, गोहाना सोनीपत में है। कहाँ पर रहेगी बेटा? पीर जमाल की दरगाह गोहाना सोनीपत में रहेगी। और पीर मुबारक की दरगाह कहाँ पर रहेगी? तो ये चरखी दादरी में रहेगी। एक पूछा जाता है हिलना पत्थर, कौन सा पत्थर बेटा? हिलना पत्थर है ना, वो चरखी दादरी के कल्याणा गांव में पाया जाता है। चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है? कल्याणा गांव में पाया जाता है। हिलना पत्थर चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है? कल्याणा गांव में। ये एशिया में, एशिया में, एशिया में केवल है ना, कहाँ पर पाया जाता है? haryana में पाया जाता है, या एशिया में केवल भारत में पाया जाता है। haryana में पूछे तो चरखी दादरी के कल्याणा गांव में कौन सा पत्थर पाया जाता है? हिलना पत्थर पाया जाता है। इसे प्यारे बच्चों कंप, कंप, कंपी, कम, कंपी पत्थर के नाम से जानते हैं। इसे डांसिंग स्टोन भी कहा जाता है। इसे कंप कंपी पत्थर आए या इसे क्या कहा जाता है? डांसिंग स्टोन भी कहा जाता है। किस पत्थर को? हिलना पत्थर को। एशिया में केवल haryana में पाया जाता है। वैसे हिलना पत्थर है ना, ये कहाँ पर पाया जाता है? वैसे हिलना पत्थर है ना, ये ब्राजील में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? ब्राजील में पाया जाता है। एशिया में केवल भारत में पाया जाता है, भारत में केवल haryana में पाया जाता है। और haryana में चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है? चरखी दादरी के कल्याणा गांव में कौन सा पत्थर पाया जाता है? हिलना पत्थर पाया जाता है। ये पूछा गया था, आगामी एग्जाम में भी आपसे पूछा जा सकता है बेटा बहुत बार। और हिलना पत्थर समुंदर से इतना, समुंदर तल से 400 मीटर ऊंचाई पर पाया जाता है। ये समुंदर तल से ना, समुंदर तल से 400, 400 मीटर है ना, किस पर पाया जाता है? ऊंचाई पर पाया जाता है। हिलना पत्थर है ना, समुंदर तट से कितनी ऊंचाई पर पाया जाता है बेटा? 400 मीटर ऊंचाई पर यह पत्थर पाया जाता है। ये बहुत बार पूछा जाता है। वैसे haryana में ना खनिज सबसे ज्यादा कहाँ पर पाया जाता है? haryana में खनिज का शहर महेंद्रगढ़ को कहते हैं, लेकिन हिलना पत्थर चरखी दादरी के कल्याणा गांव में पाया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ से ना एन एच एक सौ अड़तालीस बी गुजरता है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ से एन एच एक सौ अड़तालीस बी कहाँ से गुजरता है? चरखी दादरी से गुजरता है। एन एच एक सौ अड़तालीस बी यहाँ से गुजरने का काम करता है और ये भिवानी से अलग होकर बना। एक बार आया 12 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियानवे को चरखी दादरी विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। चरखी दादरी विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। चरखी दादरी विमान आपसे पूछा जा सकता है दुर्घटना ग्रस्त कब हुआ था? तो प्यारे बच्चों उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था, ये पूछा गया था। प्रॉपर डेट भी आपसे पूछी जा सकती है। उन्नीस सौ छियानवे को चरखी दादरी बारह नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को हुआ। ये टिकाना गांव में है। चरखी दादरी के किस गांव में हुआ? टिकाना गांव में हुआ। इसमें ना एक जहाज था कजाकिस्तान, कजाकिस, कजाकिस, कजाकिस्तान एयरलाइंस का एक एयरलाइंस का एक जहाज होता था और दूसरा जहाज है ना किसका होता था? कजाकिस्तान के साथ सऊदी अरब का होता था। कौन सी एयरलाइंस का होता था? सऊदी अरब का। दोनों टकराए थे और इसमें ना तीन सौ उनचास लोगों की क्या हो गई थी? तीन सौ उनचास लोगों की इसमें क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। तो पेपर में ये क्वेश्चन आ सकता है कि चरखी दादरी विमान दुर्घटनाग्रस्त कब हुआ? बारह नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को। कौन सा विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था बेटा? चरखी दादरी विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। इसमें कितने लोग मारे गए थे? तीन सौ उनचास लोग मारे गए। और जो टिकाना गांव है ना, यहाँ पर इनका क्या बन रहा है? एक स्मृति स्थल के रूप में भी इसको विकसित किया जाए। टिकाना गांव को ना कहते हैं, इसको ना स्मृति स्थल के रूप में भी क्या किया जा रहा है? विकसित किया जा रहा है। एक साथ है ना इसका मलबा गिरा था, इसका मलबा कहाँ पर गिरा था? चरखी दादरी के टिकाना गांव में इसका क्या गिरा था? मलबा गिरा था। ये भी पूछा जा सकता है। एक बार आया था रंगीला हनुमान मंदिर कहाँ पर रहेगा? रंगीला हनुमान मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। रंगीला, रानीला जैन मंदिर भी है, रंगीला हनुमान मंदिर, रंगीला हनुमान मंदिर भी कहाँ पर रहेगा? ये भी कहाँ पर रहेगा बेटा? चरखी दादरी में रहेगा। एक बार है इमलोटा का हनुमान मंदिर, ये भी आ सकता है बेटा, इमलोटा का हनुमान मंदिर या रंगीला हनुमान मंदिर, इमलोटा मंदिर, इमलोटा, इमलोटा का, इमलोटा का हनुमान मंदिर भी कहाँ पर रहेगा? तो इमलोटा का हनुमान मंदिर भी कहाँ पर रहेगा? चरखी दादरी में रहेगा। एक बार आया इमलोटा का मेला कहाँ पर लगता है? इमलोटा का मेला कहाँ पर लगता है? तो इमलोटा का मेला भी कहाँ पर लगता है? चरखी, चरखी, इमलोटा का मेला भी कहाँ पर लगेगा बेटा? चरखी दादरी में कौन सा मेला लगता है? इमलोटा का मेला लगता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, इमलोटा का मेला कहाँ पर लगता है? चरखी दादरी में इमलोटा का मेला लगता है। रंगीला हनुमान मंदिर भी आ गया, डेरेगो रेस्टोरेंट भी आ गया, गुरु नानक सभा भी आ गया। एक रेस्ट हाउस मंदिर आया था, कौन सा मंदिर आया था haryana में? रेस्ट हाउस मंदिर कहाँ पर रहेगा? तो haryana में रेस्ट हाउस मंदिर कहाँ पर रहेगा? दादरी में रहेगा। haryana में कौन सा मंदिर रहेगा? रेस्ट हाउस मंदिर। एक बार पूछा गया haryana में कपूर की पहाड़ियां कहाँ पर है? haryana में कपूर की पहाड़ियां पर रहेगी, तो haryana में कपूर की पहाड़ियां भी कहाँ पर रहेगी? चरखी दादरी में रहेगी। एक बार आया haryana में पहाड़ियां सबसे ज्यादा कहाँ पर है? तो haryana में पहाड़ियां सबसे ज्यादा है ना, कहाँ पर रहेगी आपकी? पंचकुला में रहेगी। haryana में पहाड़ियां सबसे ज्यादा कहाँ पर रहेगी? तो haryana में पहाड़ियां सबसे ज्यादा कहाँ पर रहेगी? पंचकुला में ना सबसे ज्यादा haryana में क्या रहेगी? पहाड़ियां रहेगी। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, कपूर की पहाड़ियां कहाँ पर रहेगी? चरखी दादरी में कपूर की पहाड़ियां पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है। जो फैक्ट्री लगी थी ना, जो डालमिया फैक्ट्री, वो जर्मनी के सहयोग से लगी थी। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। जो डालमिया सीमेंट फैक्ट्री थी, डालमिया सीमेंट फैक्ट्री, वो किसके सहयोग से लगी थी? तो वो फे-, जी, सीमेंट फैक्ट्री जर्मनी के सहयोग से हमने लगाई थी, जो उन्नीस सौ छियानवे में ना उस फैक्ट्री को क्या कर दिया गया था? बंद कर दिया गया। ये सारे के सारे क्वेश्चन वो हैं जो आगामी एग्जाम में आपसे पक्के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन आए ना एक बार, वो थोड़ा सा उसको अच्छे से आपको याद है करना है, ठीक है। एक बार आया था आगामी एग्जाम में भी क्वेश्चन आपसे आप आ सकता है कि स्वामी दयाल का मेला और बाबा गुलाबगिरी का मेला, स्वामी दयाल का मेला और बाबा गोपालगिरी का मेला यहाँ पर लगता है। स्वामी दयाल का मेला, स्वामी दयाल का मेला, इमलोटा का मेला बता दिया ना, इमलोटा हनुमान मंदिर या इमलोटा हनुमान मंदिर या इमलोटा का मेला, इमलोटा हनुमान मंदिर का मेला भी कहाँ पर लगता है? यहीं पर लगता है, स्वामी दयाल का मेला। और एक भी क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है बेटा, बाबा गोपाल गिरी का मेला, बाबा गोपाल गिरी का मेला कहाँ पर लगता है? बाबा, बाबा गोपाल गिरी का, बाबा गोपाल गिरी का मेला कहाँ पर लगता है? चरखी दादरी में लगता है। कहाँ पर लगता है? चरखी दादरी में है, ठीक है। तो चरखी दादरी है ना, यहाँ से क्वेश्चन का आना लाजमी है। क्यों लाजमी है? क्योंकि haryana का ये बाईसवां जिला बना है, इसलिए लाजमी है। haryana के भिवानी से अलग होकर बना है, इसलिए लाजमी है। क्योंकि जो नया जिला बनता है ना, वहाँ से क्वेश्चन पक्के आएंगे। या तो वो पूछेगा किस मंडल में है, तो आप कह दोगे रोहतक मंडल में है, या वो पूछेगा किस से अलग होकर बना, आप कहोगे भिवानी से, या उसका क्षेत्रफल पूछेगा तेरह सौ सत्तर पॉइंट एक एक वर्ग किलोमीटर इसका क्या रहेगा, क्षेत्रफल रहेगा। या उसमें सबसे कम तहसील है चरखी दादरी और बाढड़ा, दो ही इसमें क्या रहेगी आपकी विधानसभा की सबसे कम सीटें हैं। या ये रोहतक के साथ है ना, रोहतक के बाद चरखी दादरी haryana का एकमात्र ऐसा जिला है जो किसी भी यूटी के साथ यानी केंद्र शासित प्रदेश के साथ और किसी भी भारत के स्टेट के साथ, राज्य के साथ सीमा साझा नहीं करता। बाकी है ना haryana के यमुनानगर यूपी के साथ सीमा साझा करता है, सिरसा वो पंजाब के साथ भी और राजस्थान के साथ भी सीमा साझा करता है। तो ऐसे जिला है ये है ना, ये किसी के साथ सीमा साझा नहीं करता, ये क्वेश्चन बनेगा। अब यहाँ से प्रसिद्ध व्यक्तित्व की मैं बात करूँ ना, तो एक है ना हीरा लाल चिनारिया, प्रजामंडल आंदोलन के लिए भी जाने गए थे हीरा लाल चिनारिया। हीरा लाल चिनारिया का संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। कहते हैं हीरा लाल चिनारिया है ना, इनकी लोकसभा में, लोकसभा में भाषण देते समय, भाषण, भाषण देते समय है ना, हृदय गति रुकने से इनकी क्या हो गई थी, हृदय गति रुकने से क्या हो गई थी, इनकी मृत्यु हो गई थी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का भी पढ़ते हैं, वो स्टूडेंट से बहुत ज़्यादा प्यार किया करते थे और एक बार वो अपने स्टूडेंट के पास ही गए हुए थे, वहाँ पर ना वो अंतिम स्पीच बच्चों के बीच में दे रहे थे और उनकी ना हार्ट अटैक से क्या हो गई, हृदय गति से मृत्यु हो गई थी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को हम सैल्यूट करते हैं। अगर भारत है ना आज मिसाइल की दुनिया में इतना ज़्यादा अग्रणी है तो उसके पीछे सबसे बड़ा नाम आता है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का। इनका बारे में आप पढ़ कर देखना, लोगों ने जब इनकी वसीयत खंगाल कर देखी ना तो बस टूटे हुए कुछ मतलब इनके संदूक और इनकी अलमारी के अलावा कुछ नहीं मिला। एक बार इनके घर वाले गए हुए थे, बोला हमें यात्रा करवा दो। वैसे राष्ट्रपति के घर वालों की यात्रा फ्री होती है, इन्होंने उन सभी को यात्रा करवाया और उनका जो खर्चा आया ना वो अपने जितनी इनको सैलरी मिलती थी उससे उनको उन्होंने वहन किया। एक बार एक मोर है ना, उनको ना ये डेली उसको दाना डालते थे, ये लगातार देख रहे थे मोर पिछले कुछ दिन से खा नहीं रहा था, तो एक डॉक्टर को बुलाया और मोर का पता किया तो इसके गले में कैंसर है, तो इन्होंने उसको अपने पैसों से मोर के ना गले का क्या करवाया था, इलाज करवाया था। ऐसी महान शख्सियत को हम नमन करते हैं। टर्निंग पॉइंट, इनकी एक पुस्तक पढ़कर देखना, turning point doctor APJ Abdul Kalam की बड़ी फेमस है पुस्तक रहेगी। और एक है ना haryana में ना जैसे चौधरी देवीलाल रुद्राक्ष वाटिका है चूहपुर यमुनानगर, वहां पर भी ये आए थे, उन्होंने रुद्राक्ष का क्या लगाया था, पौधा, और इन्हें मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का। पहले वैज्ञानिक थे जो क्या बने थे, राष्ट्रपति बने थे, तो इनसे भी आ सकता है। हुकुम सिंह है ना, उनका भी संबंध कहाँ से रहेगा, चरखी दादरी से रहेगा। हुकुम सिंह का भी संबंध कहाँ से रहेगा, चरखी दादरी से रहेगा। ये haryana के ना सीएम भी रह चुके हैं, haryana के उप डिप्टी सीएम भी, उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, और ये haryana के विधानसभा के भी क्या रह चुके हैं, अध्यक्ष रह चुके हैं। हुकुम सिंह बहुत बड़ा नाम है बेटा। चरखी दादरी ये, ये आपका मतलब ये मुख्य ये सीएम और डिप्टी सीएम रह चुके हैं। बनारसी दास गुप्ता थे वो सभी पदों पर, तो इसमें ना इनका याद कर लेना, ये सीएम भी रह चुके हैं और, और आपके उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और haryana के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। haryana के पहले उप मुख्यमंत्री कौन थे, चांद राम होते थे। और दुष्यंत चौटाला haryana के छठे नंबर के क्या रहेंगे, उप मुख्यमंत्री रहेंगे। और दुष्यंत चौटाला है ना सबसे युवा उप मुख्यमंत्री रहेंगे। हाँ, रंगीला हनुमान मंदिर नीतू जी यहीं पर रहेगा। haryana के सबसे युवा उप मुख्यमंत्री पूछे ना तो कौन हो जाएंगे, दुष्यंत चौटाला हो जाएंगे। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। मेंढकों का शहर भी किसको कहा जाता है, दादरी को मेंढकों का शहर भी कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन आपसे किसी ना किसी एग्जाम में पूछा जाएगा। haryana में मेंढकों का शहर किसे कहते हैं, चरखी दादरी को कहते हैं। एक बार पूछा गया था जो बहुत इंपॉर्टेंट है, गीता कुमारी फोगाट, गीता कुमारी फोगाट, गीता कुमारी फोगाट का संबंध कहाँ से रहेगा, चरखी दादरी से रहेगा। एक इनकी बहन है बबीता कुमारी फोगाट, बबीता बबीता फोगाट का भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। एक आप पढ़ते हो बेटा इनकी एक वैसे सगी बहन तो नहीं है, विनेश फोगाट। विनेश फोगाट का भी संबंध कहाँ से रहेगा? तो विनेश फोगाट का भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से। गीता कुमारी फोगाट, बबीता कुमारी फोगाट, विनेश फोगाट, इनका संबंध कहाँ से रहेगा? बलाली गांव दादरी से रहेगा। गीता कुमारी फोगाट का भी, बबीता कुमारी फोगाट का भी और विनेश फोगाट का बलाली गांव दादरी से रहेगा। और इनके ना, इनके जीवन पर, गीता और बबीता के जीवन पर आमिर खान ने एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम क्या रहेगा? दंगल रहेगा। दंगल है ना किसके, मतलब दादरी पर बनने वाली फिल्म कौन सी थी? दंगल। और इसमें ना इनके जो पिता है ना उनका भी संबंध दादरी से रहेगा, महावीर सिंह फोगाट। और महावीर सिंह फोगाट का ये एचएसएससी ने पूछा था किरदार किसने निभाया था? आमिर खान ने निभाया था। किसने निभाया था? दंगल फिल्म में महावीर सिंह फोगाट का किरदार किसने निभाया था? आमिर खान ने महावीर सिंह फोगाट का किरदार निभाया। और ये महावीर सिंह फोगाट वही इंसान है बेटा जिनको द्रोणाचार्य पुरस्कार मिल चुका है। कौन सा पुरस्कार मिल चुका है? द्रोणाचार्य पुरस्कार मिल चुका है। और द्रोणाचार्य पुरस्कार है ना, ये किसको दिया जाता है? खेल प्रशिक्षकों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। ये किसको दिया जाता है? खेल प्रशिक्षक ना आए ना तो आपका आंसर होगा कोच को। कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। उन्नीस सौ पिचासी में इसकी शुरुआत हुई थी। और गुरु द्रोणाचार्य कौरवों और पांडवों के गुरु थे। और गुरु द्रोणाचार्य को पांडवों ने कौन सा गांव गिफ्ट किया था? गुरुग्राम गिफ्ट किया था। और गुरु द्रोणाचार्य अर्जुन को सर्वश्रेष्ठ धनुर्धारी बनाना चाहते थे, उसलिए उन्होंने एकलव्य को ना धनुर्विद्या सिखाने से क्या कर दिया? इनकार कर दिया। लेकिन जिसमें ना सीखने की चाहत है ना बेटा, वो है ना मतलब सीख कर ही मानेगा। उन्होंने गुरु द्रोणाचार्य के फोटो को देखकर क्या सीख ली थी? धनुर्विद्या सीख ली थी। तो तभी तो आपसे कहता हूं कि जब जीतने की जिद है ना तो आपको परिस्थितियां कभी हरा नहीं सकती। ठीक है, अंदर ए, मतलब ऐसा जुनून हो, मतलब आग आपके अंदर जब तक आग नहीं रहेगी ना बेटा, तब तक हम जीवन में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। हम अपने जीवन के अंदर आपको क्या करनी है? आग पैदा करनी है। जब आपके जीवन के अंदर आग होगी ना, तब आप जीवन में क्या बढ़ पाओगे? आगे बढ़ पाओगे। मैं तो यही आपसे कहना चाहता हूं कि अपने अंदर है ना ऐसा फौलादी खून रखना चाहिए जो आपको किसी भी कंडीशन में डीमोटिवेट करने का काम ना करे। ठीक है, अब बेटे जैसे कोच गीता बबीता विनेश फोगाट हुकुम सिंह हीरालाल चिनारिया, ये याद रखने हैं। ठीक है, मेंढकों का गांव भी आ गया, चरखी दादरी को कहा जाता है। एक बार आया था प्यारे बच्चों राजकुमार सागवान, ठीक है, ये मुक्केबाज है। कौन से मुक्केबाज है?
राजकुमार सागवान, राजकुमार, राजकुमार सागवान, राजकुमार सागवान मुक्केबाज रहेंगे। कौन रहेंगे बेटा? मुक्केबाज रहेंगे। इनका भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। राजकुमार मुक्केबाज का एक, जैसे आप गिरवर सिंह चौहान के बारे में आपने सुना होगा, गिरवर सिंह का भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। गिरिवर सिंह, गिरवर सिंह का भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से गिरवर। एक उमेद सिंह, ये मुक्केबाज है सारे, उमेद सिंह, इनका भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। क्योंकि बेटा चरखी दादरी ये भिवानी से अलग होकर बना था ना, क्योंकि भिवानी से तो क्वेश्चन आता है, भिवानी को क्या कहा जाता था? बॉक्सिंग का पावर हाउस कहा जाता है। बॉक्सिंग का क्या कहा जाता है? भिवानी को पावर हाउस कहा जाता है। उसमें चरखी दादरी का भी बहुत बड़ा योगदान था। भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना ये मास्टर जगदीश और हवा सिंह ने की थी, ये याद कर लेना। भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना मास्टर जगदीश व हवा सिंह ने किसकी स्थापना की थी? भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना किसने की थी? मास्टर जगदीश व हवा सिंह ने भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना की थी। और भिवानी को मिनी क्यूबा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मिनी क्यूबा भी कहा जाता है। किसकी अधिकता के कारण? बॉक्सर की, बॉक्सर की अधिकता के कारण, बॉक्सर की अधिकता के कारण है ना, भिवानी को क्या कहा जाता है बेटा? मिनी क्यूबा कहा जाता है। बॉक्सर की अधिकता के कारण भिवानी को क्या कहा जाता है? मिनी क्यूबा भी कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, किसकी अधिकता के कारण? बॉक्सर की अधिकता के कारण भिवानी को मिनी क्यूबा। और एक अलग पूरा गांव है भिवानी में, अलग है पूरा गांव कहाँ का रहेगा? भिवानी का रहेगा। इसे ना haryana का मिनी ब्राजील कहा जाता है। मिनी ब्राजील किस गांव को कहा जाता है? अलगपुरा गांव को कहा जाता है। तो प्यारे बच्चों, ये बॉक्सिंग का पावर हाउस ठीक है भिवानी को कहते हैं। और बॉक्सिंग का पावर हाउस बनाने में भिवानी में ना योगदान किसका था बेटा? दादरी का था। आज दादरी अलग है, जरूर हो गया है। पहले जो डालमिया सीमेंट फैक्ट्री है ना, वो भिवानी में दिखाई जाती थी। और कोई भी आप क्वेश्चन करो ना, उसमें चरखी दादरी अगर इन केस ऑप्शन में ना हो ना, तो चरखी दादरी ऑप्शन में ना हो तो आपको भिवानी के साथ भी जाना पड़ सकता है। मैं तो कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन करो ना, उसको शिद्दत से करने की आदत है डाल लो। कहते हैं ना, इतनी शिद्दत से निभा अपना किरदार, इतनी शिद्दत से निभा अपना किरदार कि पर्दा गिर जाए और तालियां बजती रहे। तो हमें क्या निभाना है? शिद्दत से क्या निभाना है? अपना किरदार। मेंढकों का शहर भी दादरी को कहा जाता है। रानीला जैन मंदिर भी है। ये पूछा गया था, एक बार पूछा गया था गिरवर सिंह, उमेद सिंह, एक लीला राम सागवान, ये याद कर लेना, ये बहुत बड़ा नाम है लीला राम सागवान, लीला राम सागवान, इनका भी संबंध कहाँ से रहेगा? चरखी दादरी से रहेगा। इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन में ना कॉमनवेल्थ गेम में, कॉमन कॉमनवेल्थ गेम में क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। ये क्वेश्चन आ सकता है कि उन्नीस सौ किस अट्ठावन के कॉमनवेल्थ गेम में ना लीलाराम सागवान ने कौन सा पदक जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। राशि भी आ सकती है बेटा, तीन राशियां, एक ओलंपिक की याद करनी है, एक एशियन की याद करनी है, एक कॉमनवेल्थ की। ओलंपिक में गोल्ड को छः करोड़, सिल्वर को चार करोड़ और ब्रॉन्ज को ढाई करोड़ की राशि मिलती है। एशियन में तीन करोड़, डेढ़ करोड़ और पिचहत्तर लाख दिए जाते हैं। कॉमनवेल्थ में डेढ़ करोड़, पिचहत्तर लाख और पचास लाख की धनराशि दी जाती है। ये धनराशि भी आपको याद करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाएगा। तो लीलाराम सागवान का संबंध कहाँ से हो जाएगा? चरखी दादरी से हो जाएगा। उन्नीस सौ अट्ठावन में कॉमनवेल्थ गेम में ना लीलाराम सागवान ने क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। किस गेम में स्वर्ण पदक जीता था? इसने जो आपका पूछा जाएगा, कॉमनवेल्थ गेम में ना लीलाराम सागवान ने क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। किस गेम में जीता था? स्वर्ण पदक। कॉमनवेल्थ गेम में इन्होंने क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। ये आगामी एग्जाम में भी पूछा जा सकता है बेटा। एक है ना, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने के चांस रहेंगे चंद्रावती से। किससे रहेंगे? चंद्रावती से रहेंगे। और चंद्रावती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इनका नाम संबंध कहाँ से होता था? डालावास, डालावास है चरखी दादरी से होता था। डालावास चरखी दादरी से होता था। पुदुचेरी की उपराज्यपाल के बारे में आपने पढ़ा होगा। चंद्रावती है ना बेटा, ये haryana की पहली महिला सांसद बताई जाती है। haryana की पहली महिला सांसद कौन होती थी? चंद्रावती होती थी। और कुछ इतिहासकार में ऐसा भी वर्णन है इतिहास में, इन्होंने एक बार है ना चौधरी बंसी लाल को भी क्या हरा दिया था? चुनाव हरा दिया था चंद्रावती ने ना, जिन्हें हमें बंसी लाल को आधुनिक haryana का निर्माता के रूप में देखते हैं, haryana का लौह पुरुष के रूप में देखते हैं, haryana का विकास पुरुष के देख के रूप में देखते हैं, haryana का शेर शाह सूरी के रूप में देखते हैं। तो चंद्रावती ने क्या किया था, जब चौधरी बंसीलाल ने ना उन्नीस सौ पिचहत्तर में ना मतलब haryana में भी नसबंदी का कंसेप्ट लेकर आए और उन्नीस सौ पिचहत्तर में एक बार चौधरी बंसीलाल को इंदिरा गांधी जी ने ना आपातकाल के दौरान रक्षा मंत्री भी बना दिया था। तो उन्होंने मतलब चंद्रावती ने ना चौधरी बंसीलाल को भी एक बार क्या है धूल चटा दी थी। तो चंद्रावती का पीछे हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया था। तो चर चंद्रावती का संबंध कहाँ से रहेगा, डालावास से रहेगा। ये क्वेश्चन आपसे आज तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन किसी न किसी एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा कि इन्होंने चौधरी बंसीलाल को भी क्या दे दी थी, शिकस्त दे दी थी। ठीक है, तो ये फेमस पर्सनैलिटियों में ना दोबारा एक बार मैं फेमस पर्सनैलिटियों के बारे में आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। यहाँ से ना किसका संबंध रहेगा, चरखी दादरी से। ठीक है, एक तो सबसे इम्पोर्टेंट है हुकुम सिंह का, याद रखना हुकुम सिंह का संबंध भी यहाँ से रहेगा, सीएम बने थे हुकुम सिंह। ठीक है, आपसे मतलब हीरा लाल चिनारिया कौन रहेंगे बेटा, हीरा लाल, हीरा लाल चिनारिया का भी संबंध यहाँ से रहेगा, लोकसभा में बोलते टाइम निधन हो गया था। लीला राम सागवान, लीला लीला राम सागवान, लीला राम सागवान का भी संबंध कहाँ से हो जाएगा, चरखी दादरी से हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ से ठीक है गिरवर सिंह, गिरिवर सिंह, ठीक है, मनोज सागवान, मुक्केबाज है ये सारे, मनोज सागवान, मनोज सागवान, गिरवर सिंह, लीलाराम सागवान, उमेद सिंह, उमेद सिंह, इनका संबंध कहाँ से हो जाएगा, चरखी दादरी से हो, हो जाएगा। ठीक है, लीलाराम सागवान हो गया। ठीक है, एक पूछा गया था आगामी एग्जाम में भी आ सकता है, जैसे गीता कुमारी फोगाट हो गया, गीता कुमारी, गीता कुमारी फोगाट हो गया, फोगाट हो गया, बबीता फोगाट हो गया, बबीता फोगाट हो गया, बबीता फोगाट हो गया, विनेश फोगाट हो गया, कौन सा हो गया, विनेश, विनेश फोगाट हो गया। इनके पिता महावीर सिंह फोगाट हो गए, महावीर सिंह, महावीर सिंह फोगाट हो गए। चंद्रावती हो गई, कौन हो गई, चंद्रावती। इन सभी का संबंध कहाँ से होता था, चरखी दादरी से होता था, क्योंकि फेमस पर्सनैलिटियों से एचएसएससी की फितरत होती है, वो फेमस पर्सनैलिटियों से क्वेश्चन हर हाल में आपसे पूछती है। मैं तो कहता हूँ कभी भी कोई एक सिंगल एग्जाम में भी क्वेश्चन आए ना, तो उसको भी इतने अच्छे से याद करने की आदत डालो कि वो दोबारा जब क्वेश्चन आए ना तो आपका गलत है नहीं होना चाहिए। मैं हमेशा आपसे ये बात कहता हूँ कि आप है ना चीज़ों को व्यवस्थित रूप से पढ़ने की आदत डाल लो, और वो चीज़ें आपकी मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, दावे के साथ कहता हूँ, वो चीज़ें आपकी कभी भी गलत है नहीं होगी। अच्छे से पढ़ो, थोड़ा पढ़ो, अच्छा पढ़ो, लेकिन उन चीज़ों को ना बार बार रिवीजन करो। जैसे यहाँ के पर्यटन स्थल की या बात करूँ, चरखी दादरी के कल्याणा गांव में हिलना पत्थर पाया जाता है, रानीला जैन मंदिर भी है, रंगीला हनुमान मंदिर भी है, इमलोटा का हनुमान मंदिर या इमलोटा का मेला यहाँ पर लगता है। ठीक है, और उस गुलाब गिरी जी का मेला लगता है। कल एशिया का एकमात्र ऐसा गांव जिसमें हिलना पत्थर पाया जाता है, चरखी दादरी का कल्याणा गांव में पाया जाता है। हिलना पत्थर सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में ज़्यादा पाया जाता है। तो ये प्यारे बच्चों जो हमने आपको ये चीज़ें बताई है ना, ठीक है, जैसे haryana Gk करवा दो प्लीज़ सर, तब आती है थी है, है वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है बेटा, उसी हिसाब से haryana Gk आपको करवाई जाएगी अब से, ठीक है। तो आज हमने ना haryana की जो 22 डिस्ट्रिक्ट की एक श्रृंखला थी उसको आज हमने पूरा किया है और उम्मीद यही है कि ये 22 की 22 श्रृंखला आपको अच्छी लगी होगी। अब है ना टॉपिक वाइज, जैसे haryana के राज्यपाल हो गए, haryana के सीएम हो गए, टॉपिक वाइज भी हम आपको श्रृंखला याद है करवाएंगे। वो आप टेंशन लेने की चिंता मत करो, बहुत अच्छे से हम चीज़ों को अध्ययन करेंगे। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि थोड़ा सा ना आपको स्टडी पे अब है ना ये निराशा के टाइम में भी जो बच्चा है ना मतलब आशा की किरण जगा कर है ना स्टडी करेगा ना, उसे परमपिता परमात्मा सिलेक्शन है जरूर देगा, वो सिलेक्शन से वंचित नहीं रहेगा, इतना मेरी आपसे गारंटी है। तो थोड़ा सा ना अध्ययन की अब मतलब बच्चे हैं ना वो तैयारी छोड़ रहे हैं, निराश हो रहे हैं, उनसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा सा आप अध्ययन की ओर टाइम ज़्यादा दीजिए, ठीक है। थोड़ा सा आपने टाइम दिया ना तो प्यारे बच्चों आपका एग्ज़ाम क्लियर ज़रूर होगा। यही आपके लिए एक सूचना थी। और आज का लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके सभी बच्चे ज़रूर बताएं बेटा। कल दोबारा हम आपसे रूबरू होंगे, तब तक के लिए एक ही बात कहूँगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए और किसी भी हालत में एजुकेशन को रुकने मत देना। ये वही बात है, दुनिया है ना ये खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली है, इसीलिए दुनिया को दिखाने के लिए आपका कुछ ना कुछ बनना जरूरी नहीं है बेटा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये 22 के 22 डिस्ट्रिक्ट आप कर लोगे ना तो haryana Gk में आपको बहुत अच्छी क्या हो जाएगी, एक समझ विकसित हो जाएगी। इसके साथ अब है ना haryana करंट अफेयर भी पढ़ेंगे और haryana के क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन है पढ़ेंगे, ठीक है। टॉपिक वाइज भी जब आप अध्ययन कर लोगे ना तो कोई भी, क्योंकि haryana police में ये 20 नंबर की haryana Gk आएगी। आज की क्लास बहुत अच्छी लगी सर, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल थी आज की, thank you, ठीक है। ओके रितु बेटा, उस बैच में भी ये चीज़ें आपको मिल जाएगी, उस चीज़ का आप चिंता मत करो, बस आप यही प्रॉमिस करो कि आप सिलेक्शन लेकर दोगे। आपका सिलेक्शन ही हमारे लिए एक एकमात्र ऐसा होता है जिससे कोई टीचर प्राउड कर सकता है, ठीक है। आपके सिलेक्शन के लिए दिन रात मेहनत की जा रही है। तो ये 22 डिस्ट्रिक्ट के बाद है ना अच्छे से हम टॉपिक वाइज भी चीज़ों को अच्छे से अध्ययन करेंगे और किसी भी तरीके से आप है ना थोड़ा सा माहौल बना लो, थोड़ा सा सर क्या एसआई की वैकेंसी आएगी, नीरज कुरुक्षेत्र भाई ज़रूर एसआई की वैकेंसी इनको लेनी पड़ेगी, haryana police के साथ ही एसआई की क्या आएगी वैकेंसी आएगी। और कभी भी ये वैकेंसी की आपको न्यूज़ है।
मिल सकती है। तो थोड़ा सा ना अच्छे से अध्ययन किया करो, कोई दिक्कत नहीं है, देर सबेर थोड़ा सा टाइम लग सकता है बेटा। पढ़ने वाले बच्चे का सिलेक्शन दुनिया की कोई ताकत है रोक नहीं सकती, मैं तो यही कहना चाहता हूँ, ठीक है। तो thank you Neetu जी। तो आज के लिए इतना ही है, कल दोबारा रूबरू होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर जाना। नीरज भाई, सभी बच्चे thank you, love you, take care, bye bye, good night, take care.